नमस्कार आप देखते हैं खबर जगत प्रेजाग पुलीस को मिली बड़ी काम्याबी अथिक एहमत के छोटे भाई और एकलाग के इनामी अश्चव को पुलीस ने शुक्रवारतर के गिरफतार कर लिया उसे पुरमुफ्ती के हटवा इस्थित उसकी ससुरार से पकड़ा गया वह तकरीबन तीन बश्चव से परा था उस पर शहर के संसेनी खेज राजुपाल हत्याकान समेट दो दरजन से अधिक मुकद में चल रहे हैं पकरे जाने के बाद उसे कैंट ठाने में रखकर घंटो पूच्ताच की गई लखनव से CBI की टीम ने भी अश्रफ से पूच्ताच की सुभा अश्रफ की गिरफतारी की सुचिना मिलते ही बड़ी संख्या में उसके समर्थक और रिष्टेदार ठाने पहुँच गए उन्हें हटाने के लिए पुलीस को ठाने के इर्द गिल्द बैरिकेडिंग लगानी पड़ी एक लाग का इनामी अश्रफ तीन वर्ष पहले भाजबा सरकार बनने के बाद से ही परार हो गया था क्राइम ब्रांच की टीम को सुचिना मिलीती की अश्रफ हटवा इसे अपने ससुराल आया है इस पर क्राइम ब्रांच ने कई ठानों की फोर्स के साथ उसके ससुराल में दबिश दी सड़के उसे गिरफतार कर ठैंट ठैंट ठाना लाया गया यहां अधिकारियों ने उसे घंटों पूछ साथ की राजुपाल हत्याकांट की जाच कर रही सीवी आई टीम को सड़के ही सूचिना दे दी गई दिन में प्रियाग राज पहुची, CVI टीम ने भी अश्रफ से राजुपाल हत्याकाइंट के बारे में पूछता थी फरारी के दौरान भी अश्रफ के खिलाफ कई मुकदमें दर्ज किये गए थे पुलीस पुन मुकदमों के बारे में भी तह्किकात कर रही है फरारी के बाद पुलीस ने उस पर सबसे पहले 5000 का इनाम घोशित किया था बाद में इनाम बढ़ते बढ़ते एक लाग तक हो गया अक्सर उसके प्रियाग राज में होनी की कुछना मिर्दी थी कई टीमें अश्रफ की तालाश में लगी हुई थी उसकी तालाश में टीमो ने दिल्ली, मुंबई, हरियान, राजिस्थान और गुजरात कमित कई प्रांतों में खोज भी नदी की एक लाग के इनामी अश्रफ को गिरफ्टार किया गया है उससे पूछताच की जा रही है जल्द ही विस्टिस जानकारी दी जाएगी प्रियाग राज में अश्रफ के खिलाफ चाल गिलों में 33 मुकज में दर्ज थे इन मुकदमों में वह पांच मामलों में बॉन्टेट चल रहा था इसके अलावा TBI ने भी राजुपाल हत्यकान में अश्रफ को वांचित किया था फरार होने के बाद उस पर की नाम भोशित किया गया फरारी के दोरान थी उसके खिलाफ धमकी समेच कई मामलों में मुकदमा दर्ज किया था अश्रफ पर्त प्रियागराज कौसामभी, चंदौली और राय बरेली में 33 मुकदमें दर्ज थे सबसे ज्यादा प्रियागराज में 30 मुकदमें दर्ज है एक कौसामभी के पुरा मुक्ती, एक राय बरेली के उच्छा हार और एक चंदौली में दर्ज है प्रियाग राज में सबसे ज़्यादा नौ मुकदमे धूमन गंच में दर्ष है इसके खुलदाबान में 6, शाह गंच में 5, सविल लाइन में 5, खोतवाली में 1, जार्च ताउन में 1 और मुठी गंच एक मुकदमा दर्ष है इसके अलावा राजू पाल हत्याकान में CBI ने उसे वांटेट घोशित किया गया था पुलीस ने गिरफ्तारी के समय अश्रप के पास जो पिस्टल, फॉर्चूनर और रुपय आदी बरामगी भी दिखाई है लेकिन उसका मोबाइल पुलीस नहीं ढून पाई यह बात भी हो सकती है कि पुलीस में जान बूच कर उसके मोबाइल की बरामगी ना की हो उसके मोबाइल से ही पता चलेगा कि फरारी के दौरा वहकिन के संग्पर्ण में रहता था मददगारों में कौन-कौन शक्त स्वामिल है? पुलीस साथ कहना है कि जहां से गिरफ्तारी हुई है, को सकता है कि वहीं किसी ने उसका मॉबाइल सिपा दिया हो मॉबाइल की बरामगी का प्रयास किया जा रहा है खबर जगत के लिए एल एन सिंग की टीम को गाइड करने के लिए आई जी रेंज लगाए हुए थे तो लगातार अभी अतीग गैंग पर दबाव बन रहा था जो की इंटर स्टेट गैंग है जो आई-एस 227 के रूप में ये गैंग दर्ज है और इन सभी की हिस्टीशीट खुली हुई है जो हिस्टीशीटर है अतीग जिसका 39 हिस्टीशीट है वो अभी जेल में है इसका भाई है ये अजीम और अश्राव इसकी भी हिस्टीशीट खुली हुई है 93A और लगातार ये जरायम में शामिल थे 33 मुकदमे लगबग इनका दर्ज है अभी पांच मुकदमे में इनकी तलाश जारी थी CBI द्वारा भी एक उकदमा इनके द्वारा अभी इन्वेस्टीगेट किया जा रहा है इनके खिलाब और यहां इनका काफी जमीनों के मामले में लोगों की हत्या कराने में भाड़े पे हत्या करने में इनका बराबर नाम आ रहा था तो यह इनका आना जाना तश्दीक हुआ था कि कौशामभी जिले में हटिया में इसकी सस्वाल महां आना जाना इनका था आज बहुर में जब दबीच दी गई तो पता चला कि आज ये शिवाला की तरफ निकले है किसी जमीन का सौधा करने तो वहाँ इमरान के घर के पास इनको घेरा गया और बलपूरवा इनकी गिरफतारी की गई इसके पास से एक पिस्टल बरामद हुआ है 32 का और उसके साथ 6 कार्थूस भी बरामद हुए है एक फॉर्चूनर गाड़ी यूपी 70 नमबर की है और इनके पास कुछ पहचान पत्र थे 8000 लगबग रुपे इनसे बरामद किये गए है इनसे पूचाच की जाएगी पुलिस रिमांड भी अपलाई किया जाएगा अभी मैजिस्ट्रेट के समक्षिन को पेश करने के लिए बेजा गया है और जितने भी इनके पास मुकर्मे हैं उनके आईए उसको सबको सूचित कर दिया गया है कि वो इनसे पूचाच करें और जिन लोगों के भी नाम आएंगे जिनोंने शरंड दी है या इनके जो सहा परादी है उन सब की गिरफतारी के लिए लगातार दवाव बनाये जाएगा अब ये लगाता है ठिकाने बदल रहे थे पैसे वाले लोग है इन्होंने काफी सारा धन अरजित किया है गैंग्स्टर एक्ट में भी इनके कारवाई इनके इकलाब शुरू ही है तो इनकी मोबिलिटी काफी है कभी दिल्ली भाग जाता था कौशाम्बी में आना जाना था, प्रियाग राज में भी आस पास थाने बदल कर और ये कहीं न कहीं आता जाता रहता था पूर में यह विधायक रहे चुके हैं और यह पॉलिटिकल किलिंग में अभी शामिल रहे हैं इनके कैंग के अभी जो हमने शॉट लिस्ट किये हैं जो हाई लेवल की एक मीटिंग हुई थी जिसमें मेरे द्वारा मीटिंग की गई आईजी रेंग, एसेसपी यह सभी उपस्तित रहें लगबर 127 से अधिक लोग चिनित हुए हैं जो इनके एक्टिव मेंबर हैं इस गैंग में तो उन सभी के खिलाब हम देख रहे हैं कि उनके मुकदमे किस इस्तिती में हैं उसकी पैरवी प्रभावी कराई जा रही है जिनकी हिस्टी शीट अभी रह गई हैं उनकी हिस्टी शीट खुलवाई जा रही हैं और इन सभी मुकदमों की लगातार पैरवी की जाएगी इनक कि असले कुछ के निरस्त हो गए हैं, कुछ के निलंबित हैं, लेकिन सभी के जहां-जहां भी असले इनके या इनके सैपरादियों के हैं, उनको सब को जमा कराया जा रहा है.